देखते हैं आइफोन स्क्रीन को लाप्टॉप पे कैसे शेयर करना है आपको airserver.com slash download में जाना है airserver software है जो हम लोग लाप्टॉप में इंस्टॉल करेंगे आइफोन की स्क्रीन शेयर करने के लिए तो for windows आपको यहां नीचे स्क्रोल करना है 32-bit और 64-bit जो भी डाउनलोड करना है यहां से डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरह की फाइल इंस्टॉलर डाउनलोड हो जाएगा उसे डबल क्लिक करके ओपन करना है और इंस्टॉल एनिवे next करना है यहाँ भी next करना है यहाँ license accept करना है फिर next करना है see यह license software है बट हम एक महने के लिए free trial यूज़ कर सकते है तो मैं trial वाला select करके next करता हूँ next करना है और यहाँ whenever our laptop starts वो time पे आपको software चालू करना है नहीं करना है तो no पे tick करके next करना है फिर install करना है installation finish हुआ अभी finish पे click करना है यहाँ फिर से option दिया है अगर आपको buy करना है तो आपको buy पे click करना है बट हम free trial यूज़ कर रहे है तो try पे select करना है और यह activate हुआ for 30 days, 31 days from now और यह software installation complete हुआ है आपको finish करना है finish करके आपके iPhone का first screen पे जाना है और अप scroll करना है वहाँ आपको screen mirroring option मिलेगा वहाँ आपका laptop का ID आपको show होगा आप उस पे click करना है जैसे ही click करते हो आपके laptop का laptop पे screen mirror हो जाएगा iPhone का और कुछ इस तरह आपको iPhone screen mirroring दिखेगा और यही है आपको up scroll करके screen mirroring option पे click करना है और उसके बाद आप iPhone आपके laptop पे देख सकते हो जो भी application आपको use करना है iPhone screen mirroring इस तरह से आप iPhone screen mirroring यूज कर सकते हो आपको यह वीडियो मेरा पसंत आया तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करो वीडियो को लाइक करो शेर करो थैंक्यू सो मच